हेलो फ्रेंड्स, हमारे चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो आइए जानते हैं 2022 में गुड़ी पड़वा कब है व गुड़ी पड़वा की तारीख व मुहूर्त। तो 2022 में गुड़ी पड़वा 2 अप्रैल शनिवार के दिन माना गया है। इसकी शुरुआत है 1 अप्रैल को ग्यारह बज के छप्पन मिनट से समाप्त है 2 अप्रैल बारह बज के तीस मिनट तक। तो देखते हैं गुड़ी पड़वा का मुख्य पर्व मुख्यतः महाराष्ट्र में हिंदू नववर्ष व नव संवत्सर के आरंभ की खुशी में मनाया जाता है। पंचांग के अनुसार चैत्र मास के शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा से नए साल की शुरुआत होती है और इसी दिन यह त्यौहार मनाने की प्रथा है। अब देखते हैं गुड़ी पड़वा का मुहूर्त। चैत्र मास के शुक्ल पक्ष के दिन जिस दिन सूर्योदय के समय प्रतिपदा हो उस दिन से नव संवत्सर आरंभ होता है। यदि प्रतिपदा दो दिन सूर्योदय के समय पड़ रही है तो पहले दिन ही गुड़ी मनाया गुड़ी पड़वा मनाते हैं। यदि सूर्योदय के समय किसी भी दिन प्रतिपदा ना हो तो नववर्ष उस दिन उस दिन मनाते हैं जिस दिन प्रतिपदा का आरंभ हुआ अंत हो। अधिक मास होने की स्थिति में निम्नलिखित नियम के अनुसार गुड़ी पड़वा मनाते हैं। प्रत्येक बत्तीस माह सोलह दिन और आठ घंटे के बाद वर्ष में अधिक मास जोड़ा जाता है। अधिक मास होने के बावजूद प्रतिपदा के दिन ही नव संवत्सर आरंभ होता है। ऐसा इसलिए क्योंकि अधिक मास भी मुख्य महीने का ही अंग माना जाता है, इसीलिए मुख्य चैत्र के अतिरिक्त अधिक मास को भी नव संवत्सर का हिस्सा मनाते हैं। अब गुड़ी पड़वा की पूजन विधि देखते हैं। तो इसकी पूजन विधि है नव वर्ष फल श्रवण और तैल अभ्यंग, निम्ब पत्र प्राशन, नीम के पत्ते खाना चाहिए, नए साल का भविष्य जानना, तेल से स्नान करना, ध्वजारोहण करना और चैत्र नवरात्रि का आरंभ होता है और घट स्थापना होती है। अब देखते हैं इसमें राजा वर्सेस नव संवत्सर का राजा वर्सेस नए वर्ष के प्रथम दिन के स्वामी को उस वर्ष का स्वामी भी मानते हैं जो 2022 में हिंदू वर्ष शनिवार के से आरंभ हो रहा है। अतः नए वर्ष संवत्सर का स्वामी शनि है। गुड़ी पड़वा मनाने की विधि। प्रातःकाल स्नान आदि के बाद गुड़ी पड़वा को सजाया जाता है। लोग घरों की सफाई करते हैं। गांवों में गोबर से घरों को लीपा जाता है। शास्त्रों के अनुसार इस दिन अरुणोदय काल के समय अभ्यंग स्नान अवश्य करना चाहिए। सूर्योदय के तुरंत बाद गुड़ी की पूजा का विधान है। इसमें अधिक देरी नहीं करनी चाहिए। चटक रंगों से सुंदर रंगोली बनाई जाती है और ताज़े फूलों से घर को सजाते हैं। नए व सुंदर कपड़े पहनकर लोग तैयार हो जाते हैं। आमतौर पर मराठी महिलाएं इस दिन नौवारी नौ गज लंबी साड़ी पहनती हैं और पुरुष केसरिया या लाल पगड़ी के साथ कुर्ता पैजामा या धोती कुर्ता पहनते हैं। परिवार इस वर्ष को इकट्ठे होकर मनाते हैं व एक दूसरे को नव संवत्सर की बधाई देते हैं। इस दिन नए वर्ष का भविष्य फल सुनने सुनाने की भी परंपरा है। पारंपरिक तौर पर मीठे नीम की पत्तियां प्रसाद के तौर पर खाकर इस त्यौहार को मनाने की शुरुआत की जाती है। आमतौर पर इस दिन मीठे नीम की पत्तियां पत्तियों, गुड़ और इमली की चटनी बनाई जाती है। ऐसा माना जाता है कि इसमें रक्त साफ होता है और शरीर के प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है। इसका स्वाद यह भी दिखाता है कि चटनी की ही तरह जीवन भी खट्टा मीठा होता है। गुड़ी पड़वा पर श्रीखंड, पूरन पोड़ी, खीर आदि पकवान बनाए जाते हैं। शाम के समय लोग लेजिम नामक पारंपरिक नृत्य भी करते हैं। अब गुड़ी कैसे लगाएं? जिस दिन जिस स्थान पर गुड़ी लगानी है उसे भली भांति साफ कर लेना चाहिए। उस जगह को पवित्र करने के लिए पहले स्वास्तिक चिन्ह बनाएं। स्वास्तिक के केंद्र में हल्दी और कुमकुम अर्पण करें। अब देखते हैं कहाँ कहाँ पे कौन कौन से किस स्थल में किस नाम से इसकी आयोजन किया जाता है। तो देश में अलग अलग जगहों पर इस पर्व को भिन्न भिन्न नामों से मनाया जाता है। गोवा और केरल के कोंकणी समुदाय इसे संवत्सर पड़वो नाम से मनाता है। कर्नाटक में यह युगांडी नाम से माना जाता है। आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में गुड़ी पड़वा को उगाड़ी नाम से मनाते हैं। कश्मीरी हिंदू इस दिन को नवरेह के तौर पर मनाते हैं। मणिपुर में यह दिन सजीव नोंगमा पानवा या मेहतेई के नाम से जानते हैं। इस दिन चैत्र नवरात्रि भी आरंभ होती है। इस दिन महाराष्ट्र के लोग गुड़ी मन गुड़ी लगाते हैं, इसीलिए यह पर्व गुड़ी पड़वा कहलाता है। एक बांस लेकर उसके ऊपर चांदी, तांबे या पीतल का उल्टा कलश रखा जाता है और सुंदर कपड़ों से इसे सजाया जाता है। आमतौर पर यह कपड़ा केसरिया रंग का और रेशम का होता है। फिर गुड़ी को गांठी, नीम की पत्तियों, आम की डंठल और लाल फूलों से सजाया जाता है। गुड़ी को किसी ऊंचे स्थान जैसे कि छत पर लगाया जाता है ताकि इसे दूर से भी देखा जा सके। कई लोग इसे घर के मुख्य दरवाजे या खिड़कियों पर भी लगाते हैं। गुड़ी का महत्व ये है कि सम, गुड़ी का महत्व देखते हैं। सम्राट शालिवाहन द्वारा शकों को पराजित करने की खुशी में लोगों ने घरों पर गुड़ी को लगाया था। कुछ लोग छत्रपति शिवाजी के विजय को याद करने के लिए गुड़ी लगाते हैं। यह भी मान्यता है कि ब्रह्मा जी ने इस दिन ब्रह्मांड की रचना की थी, इसीलिए गुड़ी को ब्रह्मध्वज भी माना जाता है। इसे इंद्रध्वज के नाम से जाना जाता है। भगवान राम द्वारा चौदह वर्ष का वनवास पूरा करके अयोध्या वापस आने की याद में भी कुछ लोग गुड़ी पड़वा का पर्व मनाते हैं। माना जाता है गुड़ी लगाने से घर में सुख समृद्धि आती है। हिंदुओं में पूरे वर्ष के दौरान साढ़े तीन मुहूर्त बहुत शुभ माने जाते हैं। ये साढ़े तीन मुहूर्त गुड़ी पड़वा, अक्षय तृतीया और दशहरा और दिवाली को आधा मुहूर्त माना जाता है। सो फ्रेंड्स, यदि हमारा वीडियो आपको पसंद आता है तो हमारे चैनल को लाइक कीजिएगा, वीडियो को सब्सक्राइब कीजिएगा, कमेंट शेयर ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।